मुला नामुक्ती श्रफिकुल कातरी सहाब की भिला खैदरी अश्रेपी तश्रीफ लाए हैं और आप और हमारे सामनी जो है इस्टेज के जल्वा अफ्रोज है और साइबाते कराम भी जो है जल्वा अफ्रोज है तो लेहादा आप इधर उधर नाप खड़े रहें सामने आक करके इंशाला नूरानी बयान जो है समाद फरमाएं इंशाला अब आप अश्वला और स्वाला इंश्राम फ्रॉट वित्वा ऑदीन इस्तवा वाला आले ही वास्खापि ही कि सिर्क वड्सतवाद आम्मा बार पार्द वालोज भाला ही मिन बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम इनल्लाह वमलाइकतहु युसलून अलान नभी या अज्युह अल्भीन आमनूं शलू अलैही वसल्मू तस्मीमा इनल्भीन युदून ल्लाह वरसूलुह आमन्तु बिल्लाहि सदक ल्लाह अजीम वसदक रसूलुह नभी अमीम अल्मकीम करीम वनहुदू अल्या साथक मिन अश्याहिदीन अश्याकिरीन वाल्हंदू ल्ल्लाह वर्ब आलमीन एए मथहरे नुरे खुदा बलगलू अल्गला विकमानी मुला अली मुश्किल कुशा कश्पत जुजा विजमानी आई मजहरे नूरे खुदा बदगल अला बेकमाल ही मौला अली मुश्किल कुशाक कशफर तुजा बेजमाल ही हसने जाने फातिमा हसनत जमीर उखसाल ही यानी मुहम्मद मुस्तफा सलू अलैही वाली मिं खंसतु नुदी भी है थ falandoबाइर हातिमा अल्मुटफा वन्मुटथा वगना हमाव नवाडिमा माबादों मनेमन स्लीं कड़ जाएनी मुझिपलहिあ अलाबिदु वलबाकिरों, वस्वादितु वलकाजिमां सुम्म विदा। सुम्लतकी, सुम्म लपी सुम्मस्करी सुम्मम्हधी, हादियन, हदुरत इमामिंह、 खातिमा मेरे मुला, agriculture अल्लाह के वास्ते इसम-आजब और अल्लाह समत के वास्ते अपने बाप के भाई के माँ के और चद्ध के वास्ते या हुसें इभने अभी आओ मदद की वास्त और वरीम लवास अताए ही हम सब की गर्दनों के माने के वर्माया शाह अस्त हुसें बादशाह अस्त हुसें दीनस्त हुसें यी पनाँ अस्त हुसें सरदाद नदाद दस्त दर्दस्ते यसीड हक्का के बिनाई ला इलाख अस्त हुसें अजीजान मुहतरः सामाईने जबेल इहतरा मेरे अजीजों हुसाइनी जवानों फंजतन से मुहबद करने वालों बिल्खुस मिम्बर रसूल बिजल्वा फ्रोज उल्माई किराम आहिमा उज्जाम साधाते जमील इहतराम अल्ला का फद्ल कर्म है कि आज की तारीख में जिक्र हुसाइन की हमें दूसरी बार तोभी उमसित हुई ऐसे नसीबे पे पर्वन दिगार आलम हमारे मुकदर वो फखर हासिब है ऐसे नसीबे के हमें पखर हासिब है कि हमारी सांस जिक्र एहल बैद कर रही है और जब तक जान में जान और दम में दम बागी रहेगा हम जिक्र एहल बैद करते रही है सुनियाद नाम है इश्क मुस्तफ़ा मुहब्बत एहल बैद और ताजिम सहाव जो इस चार दिवारी के अंदर है वो सुनिय है वो एहल सुन्द और जमार इश्क रसूल के बगएर इमान की जमीन नहीं बनती है मुहब्बत एहल बैद के बगएर इमान की इमारत ख़ड़ी नहीं होती है और ताजिम सहावा के बगएर इसलाम मुकमन नहीं होती है अहिल सुन्द का है बेरा पार अस्थावे हुजोर नजम है और नाओ है इतनत रसूल इल्दा अजीजाने मुहतरम ये आशिकाने हुसाइन का मौजे मारता हुआ समंदर और मैं जानता हूँ अच्छे तवीचे से कि परवदिगार आलम हुसन नियत पर सवाड भी देता है और खुसन नियत पर कामयावी और कामरा भी देता है हुसन नियत किसको कहते है इस पर गर गर दो और दीजिए ताकि मैं एपनी तखरीर के मौजब प्रास हुआ अपनी किताब तस्टरत वाइजीं ने वर्माती है कि एक बार्गशा बहुत बड़ी फौज का मालिक हाथी ठोड़े पूट फौजी दस्ते कहते हैं कि उसके पास दस हजार अलम थे और हर अलम के नीचे दस हजार फौज थे एक दिन अपने वजीर आदम से पूछा कि मिन पास पौज की वोगी जम्म हो रही है वजीर आदम ने बताया कि आदम का नाव बार्शा सलामत ऐसा ऐसा मसला है इसक़र पौज है आपके पासे तो मैं इस पौज का मौज का मौज को मजीर लेके गया और पौज के दस्तों का मौाइना करवाना शुरूद है ये पैदल है ये भूर सवार है ये और सवार है ये हाथी सवार है ये तीर अन्दार है ये निजाबाद है ये तर्वार चलाने वारे है तो तब एक एका इंट्रोड़क्शन और तारुप करा रहा खलतने में बादशा के जहने जाने क्या बात आई कि जिस्म फिक कपकपी तारी हुई और गश्ख खाके जमीन के घिर गया फिर होश होगी है ये मुसाहिदिन साथ लेकर आई और इलाज और मौालजा शुरू किया कहते हैं कि लाग कोशिश करने के बावजूद बादशा ब फोरी सी राहे अप्डार। से हटी होई होती है किसी को किरन ले कर तिया किसी की जमीन ने ली किसी की जाएडार रही किसी का हम नहीं भी तो मौत क किसी इसे जन्नत की तर्म लेके जाएं इसके तो गुनां जादा हैं लोगों चाहर नहीं किया है अलब जाएंगे तक तराग वही तो एक गाइब से आवाज है कि जोज़े मैं शू Pam जैewa सो जे जानिखा या किहा mês रभा दीजा हमने इसे माफिज दिया कर दिया कको परबच दिया तो ने इसे क्यों बख्चा चाह सा आकुरी वड़ी में इसके दिने कध में ऐन आया था। उस ख्याल, इस हुस्नियत की वज़े से हम ने इसे माती अदा पर दोंगा। हम ने इसे बख्ष दिया, बस एक जुम्हा सुनी की जो इस्तिबाल करेंगे कि हम ने इसे बख्ष दिया, क्या क्या जब बाश्या अपनी फौच का मौइना कर रहा था तो दिन में खैयान गुजरा अगर मैं हुसाइन के दौर में होता तो अपनी फार्च के साथ हुसाइन की मदद के लिए पहुचता अल्ला ने इस नियत के बद्ले में माफ पर्माई आप आप अपनी आप एक जो दो अपनी इस नियुकता अपनी इस नियुकता शुलूब याज़ा भी आप पर्माई आल्लाहुमा सल्लेव सल्लेम अला सेयुति अन्पियाय वाल मस्तरीन वाला आलिह व्यदीन ताहिरीन इशिवर वाकिया सुन्ली आप हले वाकिया सुना कि नी सुना इसे दर्सों सबब क्या मिला बाश्चान इसे फ्रीज नियत की थी कि अगर मेरे पास ये पौच इमाम हुसाइन के जमाने में होती तो अगर पौच के साथ जाकर हुसाइन की मदद करता अल्ला ने परमाए मैं इसके सारे गुना माप कर दिये इसकी ये नियत कामाई मने इसे दर्सों सब्साइन के लिए ये वाकिया क्यामत तक के हुसाइन के लिए मशल रा है और सबब निजात है कि क्या हुआ कि हम दोर हुसाइन में नहीं है अगर आज हम ये इरादा कर दे कि परवर्दिगार अगर उस दौर में होते तो हम अपनी खूबत के साथ हुसाइन पाक की मदद के लिए पहुचते तो परवर्दिगाज आलब इस नियत के सब्के में हमें माप फर्मा दे तो ये इरादा है ना सबका हुसाइन ही है ना सारे लोग बोलो इरादा है ना कि अगर हम हुसाइन के दौर में होते तो हुसाइन के लिए जान पुर्वान कर देते अवलाद पुर्वान कर देते माद पुर्वान कर देते है ना तो अजीजाने महतरम किर्दार नहीं बदा उनका अत्वार नहीं बदा सिर्फ चहरा बदा है यजीदियों के दिल में घर्वनी बच्ति है वो चाहते हैं कि जिक्र हुसाइन मत हो इसलिए अलामा मुहम्मद अभी जोहर का शेर है कि पतले हुसाइन असलिमें मर्गें यजीद है मैं बदल के पढ़ता हूं कि तक्ले हुसाइन नहीं शिक्रे हुसाइन असलिमें मर्गें यजीद है इसलाम जिन्दा हो चिपा उस कर्वना के बार तो चितने बैठे हैं हाथों को बलं करके इस इरादे का इधार करें कि आखा हुसाइन जब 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 आपका जिक्र कोई मिताएगा हम तन मन भन से लगकर आपका जिक्र बलं करेंगे और अकर आपके दोर में होते तो आपके साथ कर्वना में आके यजीद के मुकामले में अपनी जब जब जाते के बताए कि हुसाइन जुझाद मांगो टुझाद होडा जांड देगे। लुझा इंवनिव चांड ये लुझा घुझा हुसें लॉन करके ल्बबब किया हुसें लबब किया हुसें लजो खरसे अन्हें केर्reiben कarrive बतर्ब को ढου खरान केरतひ से अन्हें और्वेड़ से अन्हें करो सम्न finance अन्हें है तो रेक्ना सबसे अन्हें कर्सें great job उर्लों कर दि says रेकना रेनीजाल ंणन अन्हें अधि खासई को बतर्दare आवा में वे शयुषle तिम्रेंट पुकाराएं यह उम्हसित का आख़ी शेव सुन जो हरात सो लिए कहना है हुआ इसलिए कहना है जनादे पातिमा जहरा के चाहें जिन्दावाद है जिसका पाक रहो बस वही पुकारेगा कमीना कह नहीं सकता हुसैन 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 किताब का लिखने वाला वर्से आसन कर लिखा अईसे पार के नापे बोलो पीछे प्राइब कमजोर नहीं है पिछली बार चश्मा लगा कि आया तक उसलोग कह रहे हैं चश्मा नहीं लगा है नंबर खतम हो गया नंबर आये ही अतम काम से होगा तो जितने लोग पीछे मैंके चेहरे देख रहा हूँ मैं और आपकी लप्रेश जरूर सुनगा क्या वस्ते नंबी है रसूल का दौर है किताब का नाम है खजीनत उस्तादार लिखने वाला वस्ते आदम का बेटा जो दाएं बाएं है वो भी अपना इसमें हिंसा मिलाते रहें लिखने आदम का बेटा क्या दौरा है हमारी तरह जबेर हमारी तरह पहतर हमारी तरह अरबी नसल वाला है और दगर दूजरा वेटा हुआ या रसुल विखने Wonderful तुम्मे है क्या बताओं dan काना काना का लूटा है काले स्याह रूपका है गरए गंडले में आपस में ये बाके चलती है कि हैसकी नेक नहीं है, इसकी बीवी बाकिरदार नहीं है, इसकी बीवी अच्छे किरदार भी नहीं है, उसमें अपने शोहर के साथ दवा किया है उसमें कहीं पे जाकर जिना का इतिकाद किया है, इसलिए इसका एक बेटा जो है, वो ना माँ पे है नबाब के है, चैते हैं कि रसूले खुदा करम कीजिए मेरा मसला हर कीजिए कि वो बच्चा मेरा है या नहीं मुझे इस बात पर गवाही अता परमाईए फैसला आपका होगा, मैं मान जाओंगा रसूल मुस्कुराए मुस्कुरा कर ये नहीं कहा कि मेरे सहाबी ये मसला तो गयब का है उससे न पूच, मैं नहीं रहनता ये रसूल मुस्कुरा की कहते हैं कि सुनने, मैं वही हूँ जो गयब की खबरे देता हूँ मैं वही हूँ, जो गयब की खबरे बताता हूँ तो सही जगी पे आया है आज का खबाना तो नहीं था न पिस ये ने किसी लिसी से अबर खूल निकाला और निकाल के अहद्दाबाद ये सुरत की लिबर्टी में भीज दिया और वहां से चौदा जिके रिपोर्ट आ गई कि हाँ साहाब ये जो है वो आप ही कभिका है यeg आप एंस सांके मिल गए है या भी कि अउलाद है इतना तरक्की आपका जमाना नहीं था तो बोरी रिसालत था ना साइंस ने तरक्की नहीं किया था मगर गुंरा था मगर रुवाणियत की तरक्की थी मगर यकीन की तरक्की थी पहला बेटा हमारी तरह खूब्सूरत तो हसी दूसरा काला कलूटा गंदुमी गहरे रंका रसूल मुस्कुराए मुस्कुरा के का खर्ण जा अपने बेचों को ले के आप अपनी दीबी को ले आप मैं तेरा मसला अभी हल करता हूँ अभी तुझे फैसला सुना देता हूँ का सहावी खर गए अपने दोनों बच्चों को ले के अपनी जोजा को ले के रसूल की बारगाह में आए बच्चे सामने बैठ गए सहावी सामने बैठ गए जोजा आउर्टों के मखाने में बैठ गई का सब बैठ गए का या रसूल अल्ला मेरा मसला हर कीजिए मेरा फैसला चुनाइए तर्म कीजिए हुजूर मुस्कुराए मुस्कुरा के सल्मान फार्सी को बुलाया सल्मान इधर आओ मेरे खर्ज आओ मेरे शहजादी से बहो मैं अपने हसन हुं को बुलाना हुं मैं आपने हसने ह्सादी से मिन्न फार्सी उठे जड़ी सहजादीयं हर Thats शहजादीयी काईनात शहजादीय कोनैं खातून जबन प्रतौसивली दूरी चश्म तर्मतनी ना lira치 सयधा टैयबा टाहिरा जाहिरा आदिदा, नफीसा, सिद्धा, साधिता, जन्नत की हूँ अपा के दिन का सुरूर वो जहरा कि पारू के आदम फर्माते हैं रबिय ल्लाहु तालान हो कि खुदा की किसम हम सहाबा जब रसूल से मिनते थे तो कहते थे विदा का उम्मी वादी या रसूल अल्लाह आप पर मेरे माँ बाब पुर्मान हो जाएं और जब रसूल फातिमा जहरा से मिनते थे तो फर्माते थे फिदा के उम्मी वादी या फातिमा या फातिमा तुछके मुहम्मद के माँ बाब पुर्मान हो जाएं आप पर मेरे माबाप पुर्मान हो और फातिमा जहरा अभी जाने मुहतरम गौर्ट फर्माईएगा उम्मुमिने सेयदा तयबा ताहिरा जनाब आईशा से त्रीका फर्माती है मुझे बादे नमाजे जोहर ये खबराई नहीं सुना चुका हूं मैं एक्डे की बिज्ग में इमाम आप पूल खर्मान के परोगराम में हुए जल्दी से वेटे को गोज में दिया माथा चूमा धिनाब आईशा केखी है बात में मैं पहुँची मुझको खबर आई मैंने जहरा को काके बहा मुबार्ट हो पातिमा तुम्हें अल्ला ने फिर वेटा दिया है तो मैं पहुँची मैंने मुबार्ट बात दी मैं पिछाएं नमाज पढ़ें हमने क्या देखा हमारी मांखों ने क्या देखा कि फातिमा जहरा जिनके घर फजल के बाद बच्चे की विलादत हुई उन्होंने मुसल्ला उठाया मुसल्ला पिछाया अल्ला हो पर गहके मुसल्ले पे खड़ी हो गई अजीजाने महतरम इतना पीछे ने रहिए तक्रीर से आप जाके कूरी धुरिया में पूछ सकते हैं जिसके घर बच्चे की विलादत हो वो खानून 40 दिन तक नमाज नहीं पढ़ सकती है वो 40 दिन तक रोजा नहीं रख सकती वो 40 दिन तक मुसल्ले पे नहीं खड़ी हो सकती क्यों तो एक 40 दिन ना थलग रहती है नमाज नहीं पढ़ती खौरान नहीं चूथी मज़ब नहीं चूथी तिलावत नहीं करती इबादत नहीं करती पता चला 40 दिन कम से कम हर खातून को मुसल्ले से जुदा इबादत से जुदा तिलावत से जुदा रहना पड़ता है अम्मी आईशा कहती है और है जिसे मुसल्ह इबादत से लोग ले, मैं फातिमा हूँ, मुझे मुसल्ह इबादत से नहीं लोग से लोग अब्राक आंचनार पंजी दंगे, एक नारा है जुद्धू है कौन फातिमा जहरा अजीदाने uważतरम खयामत को दिन होगा आदम की जोजा जनाब हुवा आएंगी एलान होगा इन्हें त difí मान की जोजा आएंगी इन्हें त ख्में बिठाओ इन्हें तख्ति के बठाओ और इसी चेसी खयामत के मैदान में इसमारी की जोजा आएंगी, जनाबे वर्यम आएंगी, जनाबे आसिया आएंगी, जनाबे सफ्पूरा आएंगी, जनाबे कुल्सों आएंगी, ये अंबिया की माएं हैं या तो अंबिया की बीवियां हैं, इनको बिठाया जाएगा, कहते हैं इतने में, मैदाने महशर में श शुखानों यहां तब के उलमा ने फ़र्माया है अम्भिया को भी आप को भी हुक्म होगा और निगाहें जुखाओ क्यों इसलिए कि अब मैदान Einem मैदान महशर में हभीद खुदा की शहजादी हसनें की मा अली की सौजा फातिमा जहरा आ रही है बनादा मुनादियम वराइल हिजाब तो पर्दे के पीछे से आवाद आएगी या अहदल माशर मैदान महशर में हया का पायकर तहारत का पायकर मुस्तफा की बेकी हसनें की मा अली की सौजा अपनी मुझे सताया जो उन से बुख रखता है जो उन से मुहभत करता है बोगया विज मुहम्मद मुस्तफा से मुहभत तो रसुल नहीं का का सलमान मेरी बीर्ती फात्मा की ख़र्च आओ तो वहां से मेरे शहजादों को लेके आओ अचा सामने केस पड़ा हुआ है दोनों बच्चे बैठे हैं एक जो माँ और बाप की तरह खुंसूरत गोरा और हसी एक जो है वो गहरे गंद्वी रंका काले रंका पीछे जौजा बैठी है आगे उसका शोहर अगे उसका शोहर अगे वाली जनाब सेयदा फातिमा जहरा की कमीज जनाब फिज्जा तरवाजा खोलती हैं दोनों शहजादे एक तम थुले हुए एक तम नहाए हुए नए कपड़े कहने अमामा बांधा और गड़े में हार कहने हुए सामने सरी समरे खड़े हैं जनाब सल्मान ने कुछा फिज् तयार कैसे किया तुम्हे कैसे पता कि मैं शहजादों को लेने आ रहा हूँ विज्जा मस्कुला के कहती सल्मान तुम जिस नभी के खुलाम हो मैं उसकी बेटी की कमीज है कितना करम तो मुझ के है कि मैं घर में मैठे वैठे आलम की खबर रखों तो दोनों शहजादे तयार सल्मान ने पार्सी के हवाले किया सल्मान ने शहजादों का हाथ पकड़ा और चलते हुए रसूल की बारगाह में आये नभी ने देखा सामने से शहजादे आ रहे हैं अजराहे मुहबत मुस्तफा करीम खड़े हो गए अजराहे शब्कत में रियाका खड़े हो गए अपने लाएं जाने पिठाया एक को बाएं जाने पिठाया दोनों से मुहबत करने लगे का ना या शुम हुमा रसूल क्या करते हैं उन्हें चूंते और दोनों को सूंगते तो सारे लोग यहां करते हैं सबने बच्चों से प्यार किया है जो सईब है वो जो जवान है वो आप प्यार करते हो बच्चे से तो चूंते हो रसूल जब हसनें करिमें से प्यार करते थे तो क्या करते थे शहदादों को चूंते थे चूंबने के बाद सूंते खरीब करते सूंगते, खूब सूंगते अम्मी आईशा सिर्जिका ने पूछा या रसूल आप शहजादों को सूंगते क्यों हो तो नभी मुस्कुरा के कहती है आईशा जब मैं जन्नक ने गया था ना तो मुझे जन्नक का फर खिराया गया था खुदा की तसम जब उस फ़ल की खुश्बू की याद आती है मैं हसनों हुसाइन को सूंग रेता हूँ जन्नक के फ़लों की खुश्बू है वही मेरे शहजादों की जिसमू जिसमू ता रसूल चूने लगे, सूने लगे, प्यार करने लगे और अजब प्यार कर चुके तो सल्मान को का सल्मान मेरे शहजादों को हच हो रहा हूँ तो सल्मान शहजादे लिए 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 साभी ख़ड़े होके कहते या रसूल आल्ला इखतलाज ये तलुक बढ़ रहा है दिल की धर्कन बढ़ रही है दिल का जो है वो बीपिहाई हो रहा है दिलकी पल्स जो है वो बर रही है नफ बर रही है पल्पटेशन तेज़ हो रही है तो करम कीजिए संकार मेरा पैस्ता कीजिए रसुल मुहतरम ने सहावी को गौर से देखा अब देखता हूं जुटा कितने लोग फखर पातें कहा तक तक तकरीब पहुंची है रसुल ने सहावी को गौर से देखा खबरदार कभी अपनी धीनी पे इल्जाम ना लगाना वो नेथ है वो परहेदगार है वो अमानतदार है वो बेड किरदार नहीं बाकिरदार है वो बड़े ही अच्छे किरदार की खादून है और ये दोनों तेरे बेटे है का या रसूल ना आपने कहा मैंने मान दिया आपने का अल्गाएख है मैंने माना आपने का कियामत है मैंने माना आपने का चन्नत दोजख है मैंने माना आपने का खबर है फिर हची है नहीं माना मैं तो मान ही रहा हूँ आपने कह दिया नहीं अगर मुहले मेरे जो आपस में लोग बाते करते हैं तो कोई धनी रता कीजिए ताकि उन्हें चुप तरआया जा सके रसूल मुस्कुराए मुस्कुरा के गा तुमने देखा नहीं जब मेरे शहजादे आए तो तेरे दोनों बेटे अदब से खड़े हुए मेरे शहजादों का हाँ चुमा उनके सामने हाँद बांदे खड़े रहे मेरे सहावा सुन लो कयामत तक वो हलाल जादा है जो मेरे हसन हुसाईं से मुहबब करता है कि मुहबब न करे वो हराम जारा नारे हाँजिरी नारे हाँजिरी नारे अटेशिरी नारे पंझे जंके लारा था जरी गाली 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 गा लबेग याहुषें याउसे, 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 याउसे! कॉन को यजीद से डरता हां उठाएं? कोई नहीं डरता? अगर कई आके दमक्यों की दी हो, तो बताओं. नहीं ना, यजीद मर गया? मिट गया हुसाइन ने यजीद को तख्त के ताद दफन किया कोई नाम लेवा नहीं है हुसाइन नेजर के सवार तो हुए जिसन तो जुदा किया गया सरसे और अल्ला की ससम कयामत तक जब तक दुनिया पाकी रहेगी या हुसाइन का नारा लगता रहे लगता गया, हुसाइन घया भादा नारा लगता नहीं है या कर्त है तक है धना जादा है जो मेरी यह वह इस्ट मोहबद करें अधीस मैंने रसूल का फर्माद मेरे आखा फर्माते हैं मैंने आखा फर्मादे जो मेरे अहल बैर का हक न पहचाने या तो मुनाफिक है या तो हराम जादा किसी को अच्छा न लगे मजा न आये या क्या हुसें लगा की रखा त僅ा क divergence लोगों को यह पताएि के मजे अच्छा दा nगा या यह न पताए जिसको अधि अजह हैं यह तो मुनाफिक होते हैं या ना पाकी बच्चे होते हैं यह हरामजादे होते हैं और ये तीनों बात चुमाने की है, चो राहे के बताने की नहीं है, कि आप सब को बताते भी हैं कि मुझे आली रुसे अच्छे नहीं लगते, दुनिया जान जाएगी, कि इसके अंगर ये आभ है, इसलिए अगर खुदाना खासता जिकर एहल बैट में मजाना आए, तो किसी क अब व्याद मिलेख तो तो तोच कर भी वाले लेएं से सपी मैंने से कहा था कि अणी फातिमा जहरा के चिसदाबादात पाप जिन्दाबाद है तो यह मस्जिदे जिन्दाबाद है तो मजारात जिन्दाबाद है हुसेन जिन्दाबाद है तो मिनारों की बनंदी जिन्दाबाद है तो गुंबत की चमक जिन्दाबाद है हुसेन जिन्दाबाद है तो खानुकाहों की यह जल्ला जिन्दाबाद है हुसेन जिन्दाबाद है तो मजरसों की खाल ल्ला जिन्दाबाद है हुसेंद जिन्दाबाद है तो ये जुबो नस्तार ये जल्सा जुलूस ये तिलावत खुरान ये सब जिन्दाबाद है एक हुसेंद बदाहिर शरीद होकर पूरा इसलाम जिन्दाबाद कर तभी खरीव नवाद में पुकार के फरमाया शाह अस्तु हुसेंद बैना तुन खानकाए चिश्टिया की नुमाइंदगी है तुम्हें बात खरीव नवाद की बनाए ताके मजा है क्या परमाया शाह अस्तु हुसेंद बाद शाह धी थी पना सर्दाद नदाद द स् established यजीद रखका के भिणाए ओलाद लाजा भाध कर имॉसेंद बात गता है ये शाह का क्या मत्स्लब है वाद भाद्जारिया मैं जरीम हिमास के ही शेव के बाद है, शाह का क्या मदब और बादिशा का चाहु आब रहाँ? है किसी के बास जवाब? उना समझेंगे अगर आप तुम्हा आप को संदाओं बहुता को तक्रीफ है रहुता समझना चाथे हैं जिसे सित्परत सुनना चाहँए जोड़ दो बो होता है राजा हाकिर पादिशा का मतलब होता है राजा हाकिर जोनों का एक इमान अलग-अलग नहीं है एक ही ही दूनों का जाके शब्दकोश दिक्ष्णरी लोबत क्या कहें रज़ाते हैं लबत को दिक्षेनरी को ग्या बेते हैं, मुझा जिसमें पूसी बड़े लब्स का माना देखा लाता है, दिक्षेनरी, लोग अना? नौनी, युल्वर राग परते हैं, तो नौनी कहा है, पहले हैं दो पहले हैं, तो लोग पहिंगी रहे हैं कुछ, सब्ध कोश, जिसमें अलबास के माना होते हैं शाह का माना जाके शब्गोश में देखिएगा लोगत और बादशाह का माना शाह का माना भी होता है राजा हाकिम मालिक बादशाह का मतलब भी होता है राजा हाकिम मालिक अत्तर्जम कीजिए आप हुआ जाज तो है है शांस्त हुसें हुसें राजा है बादर शाय वाजा है ऐसरे अतिवाड़क्टि है नहीं तो वर्टी मताया है कि पानी पानी लाओ खाना खाना दाओ हार हार पहनाओ माइक माइक लाओ तो आपको मामा एक बार कहिए दो बार न कहिए मगज़ फिरता है है कि ने बुलो तो पुला रहे वह आदमी उसकी बार चोड़ो वह एक लगज़ दो बार बो शास्त हुसाइन वाधशाद है हुसाइन राजा है हुसाइन हा की ना है कि देखे बहुत भी रहे इसके चल रहा हूं इस लख को समझे पक्री वहीं से शुरू हो अक्सर नौजवान हैं स्कूल अपॉलिक जाने वाले इसके बड़ ले रहा हुसाइज देखे किसी भी लख के दो माना होते हैं दो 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 एक होता है उसका माना जो शक्तोश में हो एक वो माना होता है जो अवाम और पप्रिक इस्तेमाल करती है उसकी निसाल चुनिए आइन आइन का मतलब है चश्मा जहां से पानी निकले और अरबी में आइन आँख को भी कहते हैं इसलिए कि आँख से रोशनी और नूर निकलता रहता है अगर कोई कहा आइन आइन तो मतलब हुआ जहां से पानी का जीला फूते जीलो उसे कहते हैं अगर जब अवाम में बोलाता है तो आइन का मतलब होगा आँख एक मिसाल और सांचि इसी भी लफस के दो वाने होते हैं एक अरब इस्देशनरी ने एक इस्लाम के इस्देशनरी जोट से बोलो क्यों कह रहा हूं पता है तारीशो मदीरतिल हुसाइन ने लिखा हुआ है कि शिवर का भाई नामाद नहीं पता है श्युम्र का भाई नमाज नहीं पढता था एक दिन किषी नो उससे पूँचा वा तो उपकी नमाज क्योई पढता करते हैं तक हो इसलिए कि नमाज में आले मुहंद का नाम लेना पड़ता है अर्दा अक्षूम्द मुहंद का बेना नमाज बेगर तो बताएं कि हम शिमर के भाई नहीं हैं, हम हुल के भाई आएं नमास पढ़ा करें, यही करवला का पैगाम भी है मैं यह बाद शुन लीजी अजी जाने मुहतराम कि सलाथ कहां लग क्या होता है क्या होता है, नमास जोर से सलाथ का मतलब, नमास का मतलब, सलाथ, सलाथ का मतलब, नमास ठीक है, लगर यह इसका इसलामी माना है शब्धकोश का माना नहीं है अरबिक शब्धकोश में जब सलाथ का माना देखेंगे आप तो सलाथ का मतलब है, मीनिंग है, माने है अंदा देने के बार मुर्गी जब तूर हिलाती है उसको कहते हैं सलाथ सलाथ क्या माना है एक मख्सूस पर्टिक्यूलर हरकत एक पर्टिक्यूलर एक्शन एक खास हरकत को कहते हैं सलाथ जिनि मुर्गी अंदा दे दे के तूर हिलाए तो उसे करते हैं सलाग, मतलब इशारा यहा है कि दो हिलाली मतलब बाइदा देखी यह है अरब की जिश्कनी माना मगर मसूल लाने आखे सहाबा को का सहाबा अस्वलाद खाफिजू अलस्वलाद सहाब एक राम लिका या रसुल लाद मा माना सलाग, सलाग का क्या माना, क्या करें हैं क्या ऐसा एक्षन करें, मख्सूस अमल करें, घरकत करें यह सलाग हो, रसुल लेका मैं बताता हूँ मुसला भी शाया, नियत बांदी, कयाम, लुकूर, सजदा तखियार पड़के सलाम फेरा, फेर के का, इसको कहेंगे सलाग तो सलाग का, शक्तोश में माना है, एक मख्सूस हरकत और इसलाम में माना है, अल्ला के लिए, अल्ला होग पर कहना फिर ना दाएं बाएं आगे पीछे से बेखबर होगे, सलाम फेरने तक, अल्ला की तरफ तबज्ज़ रखना यहीं रुकू, गाइदा, सजदा, कयाम, इस हरकत में मख्सूसा को, इसलामी लोगत में कहेंगे, सलाग समझे हैं, समझें ना, सूं, सूं का क्या मतलब, इसलाग नहीं, सूं का मतलब है, फूक जाना, फखहर जाना, अपने आउप को रोक लेदा जम नभीने का सूं, सहाबाने का हुदूर हम किस चीज ते अपने आप को रोकें, इस चीज ते चलने से सब्सक्राइब आपकर तक खाने पीने और प्रपत से रुकने को कहा यह सौन इन तीन जीसों से सुबा से शाम कर लुकना है यह सौन पता चला सौन का लोगत में माना है रुकना और इसलाम में माना है खाने पीने और सोहबत से बाद रहना फजल से लेकर के मगरी अब समझ गए ना एक होता है लुगत में माना एक होता है इस्तामी माना अब आईए खरीर नाद में क्या परनाया बाद शाह अस्त हुसैन बाद शाह अस्त हुसैन दोनों का लुगत में इस शब्द कोश में माना है हाकिम राजा बाद शाह मगर सवाने फार्सी जानने हाले फरमाते हैं कि अवलिया अल्दा के मजदी शाह और बाद शाह में फर्द है बाद शाह उसे कहते हैं जो रूब जवीन पे हुकूमत करे सहरा पे दरिया में जंगल में बस्ती में गाओं में शहर में जिसकी हुकूमत हो उसे कहते हैं बाद और जिसकी हुकूमत जमीन से शुरू हो, आस्मान तक चली जाए, उसे कहते हैं शाह अगर समझ में आई तो सुभान अल्ला कह दीजेगा, ताकि मैं खरीब नापस की बात को आगे वढ़ाओ शाह कहते हैं यूनिवर्सल किंग को, जिसकी हुकूमत जमीन से आस्मान तक हो, बात्षा कहते हैं उस हाकिम को जो रूवे जमीन पे हुकूमत परे, समझ में आई बाए, अब आगे चलो खरीब नापस ने परमाया, शाह, अस्त हुसैन, हुसैन, जमीन और आस्मान का बादिशा है, बादिशाह, अस्त हुसैन, हुसैन, बुए जमीन का बादिशा है यानि खरीब नापस बता रहे हैं, जो खुसैन की हुकूमत को कम नसम दो, वो अर्श से फर्श तक पर फर्श से अर्श तक ही हुकूमत करता है, जमीन के जल्वे जल्वे पर हुकूमत कर रहा है अब इसकी विसाल सुनिए कि या गरी नमाज शाह कैसे है हुशाइन शाह कहते हुशे इसकी जमीन से आस्मान का भुबूमत तो दिवायत में है साहिबे रौज़त शौधा परमाते हैं कि एक राट दोर बच्चे जोड़ते हुए अपनी माँ के पास आए माँ के गर्दन में हाँ डाला और डालने के बाद का अमी जान कल सुबह इद है सारे मदीने के शहजादे नए कपड़े पहनेंगे हमें भी नए कपड़े चाहिए सेदा कयबा ताहिरा जनाब फातिमा जहरा ने शहजादों के माथों को बोसा दिया देने के बात परमाया जाओ जाके सो जाओ आराम से सुबह तक दर्जी कपड़े लेके आ जाएगा सुबह तक दर्जी कपड़े लेके आ जाएगा शहजादे जानते तक इस घर्ण को शूब तो बोलता नहीं परवर्दिगार वादा तो कर लिया है मैंने कि दर्जी कपड़ा लेके आएगा अब अगर कपड़े ना आए तो तेरी कनीज, तेरी बांदी, तेरी बंदी अपने शहजादों की निगाह में होगी परवर्दिगार मेरी लाज रख, मेरी जबान की लाज रख, काभी गुआ करी रही थी, कि इतने में दर्वाजे पे दस्तक की आवाज आई, किसी ने दर्वाजा खटाया, सेयदा ने पूछा कौन, पीछे से आवाज आई, अना खयातुल हसनें, शहजादी, हम हसनें के जो तीछे वाले भी सुवान अल्ला कहें, तो बात आगे बढ़ाओ, अहां हम समयन के दर्शी है, दीदी कपड़ा लेके आएं हैं, दर्वाजा खोला गया, कपड़े लिए गए, रसूल खुदा की शहजादी ने कपड़े रखे, सुबा हुई, शहजादे उठे, अम्मी अब देखने के बात कहां, अम्मी जान, यह सबेद हैं, और अरब के बच्चों रंगीन कपड़े पहने हुए हैं, हमें भी रंगीन कपड़े चाहिए, शहजादी ने कपड़े देखे, और देखके कहां बेटे, कपड़े रंगीन कैसे होंगे मुझे नहीं पता, अपने ब के अली के पास आए, बाबा कपड़े दमजी दो लाया, मगर देखिये सफे, हमें चाहिए रंगीन, अली ने देखा कपड़े पनटकर, समझ गए, कि यह कपड़ा कोई आम कपड़ा नहीं है, यह बड़ा खास कपड़ा है, का अली ने कहा, मैं मुश्किल कुशा हूँ, मग सफे, हमें चाहिए रंग भी रंगी, हम रंगीन कपड़े कहनेंगे, रसूल मुश्कुराए, अर्श की तरफ निगा की परवर निगारे आलम, कपड़े तो जन्नक से आए है, लाने वाले जिमरीन, साथ मेरी जन्दार, का कपड़े तो अर्श से आए, अब रंग बदने कै से, जिमरीन अमीन आगे, तो या रसूल अला, सोचिये मठ, सर्मा ने वार्शी से, अपने वजू का लोटा मनाये, और एक तश्ट, तश्ट में रखिये कपड़ा, मैं डालता हूं पानी, आप उसको अपने हाथों से मन लिए, और शहजादों से कूचिये कौन सा वंग चा पानी आया, कपड़ा हरा हुआ, हुसैन का कपड़ा रखा, पानी वही है, हुसैन कौन सा वंग चाहिए, कणाना सुर्ख, लाज, तो कपड़े पे पानी गिरा, रसूल ने हाथों से जुमिष्टी, तो कपड़ा हो गया, सुर्ख, क्या समझे, जन्नत से आया था सपे, हसन ने चाहा हरा हो, मीला, हुसैन ने चाहा ला लो, क्या समझे, दुनिया में चाहे, जितना रंग बदल लो, जन्नत में या तो हसनी रंग चलेगा, या तो हुसैनी रंग चलेगा, या तो हुसैनी रंग चलेगा, शाल लाला, हाले, है िर वान्यत्तमेदिु पिद्वी, दी जाने में में आगे पताया जे जपना हो गया खारा एक हो गए अलार वसूर ने शहदादों को पहनाया का तैयार हो जाओ हम चलेंगे ईदगा नमाजे ईदगा करने के लिए कर ये कहकर मुहम्मद आरभी सल्दल्लाहु लिए वसल्म लिबास में मल्मूस होकर ने सहरा पाक के खर गए का मेरे बेटों को लाओ मैं उझे लेके ईदगा जाओंगा का दोनों शहदादे दोड़े हुए आए एक घरे जुपे में एक दाज जुपे में वजैसे आए तो कहा नाना ईदगा चलेंगे हाँ का नाना सारे बच्चे अलब के अपनी अपनी सवालियों पर बैट के ला रहे हैं उट भोडे खच्चल पर बैट के जा रहे हैं नाना हमारी सवाली कहा है जिस पर हम बैट के जाएंगे नभी नहीं यह नहीं का अली जाओ मेरी उटनी लाओ मेरा भोला लाओ मेरी सवाली लाओ नहीं हो हुसाइन के मूह से निकला रसूले खुदाने बुठने जमीन पे रखे हाथ जमीन पे रखा ता हसना मेरी पुष्ट पे सवार करो अली रसुन हुसाइन पुष्ट पे बैठे नाना ने घर में चक्कर लगाना शुरू किया उपको देख चकर लगाना नभीमेवनदर वाली जुल्फों को दो हिस्टों में बाटा और जुल्फों को खम दिया रस्टरी बनाई अर हसनें के हाद में पक्रागे कहा ये है तुम्हारे सवारी की रस्टी जाला बालोलत ये था सहावा कहते है हसान حसान ने जुल्फ محمब पकड़ा है वल्लाई यी इजा सजा पकड़ा है अगर हुसैन दाएं खीशते हैं रसुल दाएं जाते हैं हुसैन भाएं खीशते हैं रसुल भाएं जाते हैं मैं कौनगा या रसुल आल्ला ये क्या फ़र्वा रहे हैं तो नभी मुस्कुरा के कहेंगे देख लो विए स्मझनों, पिएונה मेरा होगा, शपाद मेरी होगी, कौसर मेरा होगा, जननत मेरे होगी, मझर मर्जी में तैनों हुसाइन की होगी, मैं जिसे जाहेंगे, मैं उसे जननत में दाकिल करता जाओंगा, लपें, जोGuisfring, जोब जो कि दोगा होगी, लबेग्या हुसें! अजीजाने मुहतरम इतने नहीं है इतने में इमाम-छसन ने कहा नाना, सबकी सवारियां आवास कर रही है हमारी सवारी क्यों नहीं कर रही? रसूल ने पौरल पहा अलाफ। अफ यानि माफि तक्छे बार कहां? जिबनी रहा गए या रसूल All meus अब नहीं कहित आलफ। माफि वरना जेहनट्णम बुञउदेगा नहीं भाइन्या अल्लाक जेहनदम बुझा देगा पर अल्ला नहीं चाहता किता दुश्मान जेहनदम मददेखा इसलिए जेहनदम जलती लाए जिम्रील कहके चले गए मेरी समझ में तो यह आया कि खेल खेल में असलों हुसाइन चाहते है आज जहन्दम बुच जाए नाना के उम्मार जहन्दम से निजहात पाजा जाए अल्ला। क्या समझने आला। बैठे हैं जमीन पे कपड़ा मांगे तो आए आसमान से बैठे हैं जमीन पे अल अफ्व करा दे तो जहन्नम की आग बुझने लगे अब समझे खरीम नवाद ने ये क्यों कहा शाह! अस्त हुसेर! हुसें शाहर! जमीन पे कपड़े मांगेगा तो जन्नत से कपड़े आएंगे! लामदलब शाह का जिसकी हुकूमत जमीन से आसमान तब हो शाहस तो हुसेर हुसें शाह है जमीन पे बैठे आसमान से कपड़ा आए तरसुट में पहुँचे सेयदा जहरा में रठी है कपड़े आएक ने हमारा इसके बादली की अखड़े होकर कपाबा कल से खाना नहीं खाया खड़े होने की हिम्मत नहीं थै नभी बैठ गया कपड़े मैंने भी पीकूमत से नहीं खाया फिर वो आया जो हैदर-ईकर्णार है जो साहिवे इन्नमा है जो मुरादि कुल कफा है, जो हन्दानी मुश्किनात है, जो गालिब कुल जगालिब है, जो बद्र का फाते हैं, जो उहत का फाते हैं, जो साहिरे तन्वार है, जो साहिरे जुन्तिकार है, जो शहरे इन्नमुस्तपा का दर्वादा है, जो हसने का बाबा है, जो कासी में जन् अजोजो बालान को इसका मिल्म में, आली वो आली है कि जिसके सामने किसी गाई उटीका नहीं जिसमें जो पूछा उसका जवाब अनी ने दिया उसकी मिसाल सुनी जिए ताके बात आगे बढ़ाओं हुकोफे में मौला कायात के नौवे हुकोंत नहीं जोंने ये तैज जिया अली जवाब न दे सके थे त्यूआँ कि मुझे पूछे घृचे बामका न दे जो पूछें किसी नहीं कि चूछें कि पूछो गोशा पूछो सब्सक्राइब जानते हो क्या पूस्क्राइब जो सूद खोल के घर कि खाने का मज़ा वही पाखाने का मज़ा तो जैसे जवाब दिया तो सवाल करने वाले लाली ने पूछा अपने खुलां सबंबर यह भागा क्यों प्यारी कूपे का समसे वासूद खोल यही था जो आप से सवाल कुछ ने आया अजा अजी कि लोगो मुछ से पूछो आस्मान के रास्ते मुछ से पूछो जमीन के ख़जाने लोग यह सब पूछ देए कि यानी कौम में इतने मनाफ्ति लग धर घाल से हैं कि अली डेंगे ते हैं पूछो आप में सोच रहे होंगी मौला आपा यह रस्ते कमा था है आसमान देखाई किसी ने रास्ते को जमीन पे है हाईवे हम दावास चराख्षोट का हाईवे बोलो है ना बंबे का हाईवे यूपी का हाईवे कि अधिक हाईवे आसमान पे हाईवे थोड़ी बना है जो अधिक रहे हैं आसमान के रास्ते को जो एक निसावाल आप कर रहे हो ना कभी जाएवे किसी एर्टक्राफ कंपनी से पूछिए कि आसमान पे रास्ता है भी नहीं अहिंदाबास जब श्राइट होटा है ना तो आफिक हाई रास्ते बने हुए है जो वही जानते ही तो आसमान में उते हैं यह सौशाल पहले साइनस द्यानों ने तरियात किया कि आसमान पे रूट है उसके जरी चला जा सकता है अली कि शौदा सो शाल पहले कह दिया जिसको पूछना है मुझस से आसमान के रास्ते एक दिन कुफे के मुनातिकों ने मिलके ये तैटिया, कि आज अभी से वो सवाल करेंगे, कि अभी जवाब देते भाएंगे. मस्जिद में आजाने फजर हुई, नमाज हुई, अली मिंबर पर आए, तो पूछो क्या पूछना आए, सवाल पूछो, मैं जवाब देवाब, वो ख़ला हुगा, याली, मैं बहुत दूर से आया हूं जाति में, कहां फेर, कहां हमारे आएंग मसला हो गया, का क्या, का मसला हो गया, याली, के एक बक्री और एक कुट्टे को मिलाकर नई नस्व पैदा की लिए, क्रॉस ब्रीटिंग जिसे कहते हैं, जो आप चर्षी गाए को दूर पीते हो ना, इसका मसला पता है आपको, गाए और खिंजीर के मात्यों को मिलाकर नई नस्व बनाई गई है, दूर जादा हसलिदी, उलमा का पत्रा है इसके उपर, जवास का पत्रा है वह अनवाथ है, जाइज है, तो गई ही नहीं बात क्या है, नहीं बात नहीं पुरानी बात नहीं, नम्रूत के दमाने में, जब सफन के लिए ऐसे सावारी के जरूरत हुई, कि जो बोल उठा के तेव द चाह नहीं सकता होता है तो क्या किया खोड़े और गधे के क्रॉस प्रीडिंग के तरिए एक नई नस्ट पैदा की गई उसका नाम रखा गया खचर ट्टू जो गधे से उंचा होता है बोड़े से छोड़ा और नम्रूर ने नसल मनाई बहुत सक्सेज हुआ बहुत उसी से सा नकल और हमल सामा लेयाना लेगाने का काम चलता था यहां तक के हमशा के बादशाने एक खचर उसी नसल का फिया और नसल का रसूल अल्ला को तौपे में बहुत पूरे सपेद रंगा था काले खुड़ते माथे पे काला निशान था बड़ा खुमसूरत नीवी आंके वाला खचर था रसूल को मिला तो रसूल में चलने के लिए चोड़ा उस पे सवारी ने की सहाबा ने पूछा या रसूल अल्ला आप इस पे सवारी कप करेंगे बुजोर ने का रखता आने में बताऊंगा अच्छा ने वो तो दोड़ता था ना तो ता में इसा पहला के बहुत नम्बे चंप मारता था तो जमीन पर बगड़ के चले उसे अरबी में कहते है दुल दुल क्या कहते हैं दुल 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 तो एक नभी के खचर का नाम था दुल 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 जंगे खंदक में अली को वो खचर दे के का अली इस पे बैठ कर तुम मैदाने जंग में जाना किसी ने अली का एक लख़ब है दुल दुल सवार अथा अथा गर थो जर्फ़ब का शॉब को सबना डुल दुल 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 दूल ज़ाया अली कि चलती वो एक पुत्ता और बती को बिलाके लएक नसल पएबा हुई है आप ये बताईए वो हलाद है या हराम जनी हो कुटा गिना जाए या बत्री दिन देए अजिए दिल ने क्या खयाल था जवाव अनी देंगे नहीं तो हम कहेंगे यानी जब कुछ दे नहीं पाते हो जवाव तो खामका क्यों ये पहते हो पूछोओं हमसे पूचो पूछो जुफरा मैं लगनि समचाओं। क्या पहापता है? मोला एकारा अदिगे पुद्दा हलाल एकर रस्षएघ. पाबे इनमे मुस्तफा. जोजे़, खदाने नौ हिस्से किये इनुंके, दास हिस्से किये इनुंके, नौ अलीको दिया. इनको खल्ग किया प्रैदा किया तो उसको तस हिसों में बागा नौ अली को दिया एक पूरी दुनिया में बागा उसमें भी समसे गाजा हिस्ता अनी को मिला सुभा अल्ला जो से सुभा अल्ला और जो से क्या कहां क्या कहां या नी बताइए ना बक्री है या फुता क्या है अली मुश्कुराइब मुश्कुराइब का फर्माना पताएब सुभ उसके सामने ले जा के पानी का बर्तंग रख गोड़ से जो कहूंगा वो खजहन रखे इजा अच्छा लगे थो सुभान आल्ला पोल्या कोई बात नहीं वाना क्या कोई कवा sound कि अ जांक कर ुल्भ श्कुराइब स्वानमा से dalी योटभ यह थो खुता आप ना में 더 बनानि अब बताई वो क्या है अली मुश्कुलाए मुश्कुला के बना सुन उसके सामने लिए कि खास रख अगर खाने तो पकड़ी है हलाड ना खाए तो कुटा है हराब है गयाली खास रखते हैं कमी कमी खा लेता है हैजी मुश्कुलाए मुश्कुला के फरमार सुन जब वो खा ले ना तो उसके पीछे पीछे चले पीछे जा अगर खाने के बार जुबाणी करे तागोर जिसे कहते हैं तो भक्री है और अगर न करें कुछने तो गुदा है, और पीछे के पर मौड़ के बचें दो गुदा है! खड़े उख केता यानी कभी आगी के पेर पर बढ़ता है, कभी कभी पीछे के पर बढ़ता है, अलिसमद भी हमाने का नहीं, तब सुन, जा, और उसको जबा कर, खान निकाल, पेट जाक कर, अंदर से अगर अतनी निकले, तो कुटा है, ओजरी निकले, तो बक्री है, खड़े उके केता, यानी, कभी कभी, याँ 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 रे, फुझबा तबने की बास, इल्म-े-अनी के धूम है, तो काइनाथ में, फदल-े-अनी का रंग है, हर बात बात में, भुगज-े-अनी से बाद आए, वक्त के यजीर, हुब्ब-े-अनी को दखल है, तेरी नजाद में, अली आए, याँ अली इतने कमजोर क्यों दिख रहे हो का मौला, तो यह एद अल्ला के वसूल, मैं क्या बताओं, में साथ मस्ता है, जो दिन से रोटी नहीं खाई, फिर हसन आए, उस्ताज जमन आए, शेहिंशाह जमन आए, इमाम हसन आए, सेयदा शबादी अहरी जन में, कमजोरी क्यों, कनाना कल से रोटी नहीं खाया, नभी ने हाथों को उठागी का परवर्दिगार, मेरी एहरे वैद के मिए ठाना भेज, अचा इससे पहले दिन नभी को भूग लगती थी, कभी जाविद के हर से अंगूर आजाता, कभी खजूर आजाता, कभी पपी का गोश आजाता, कभी दूर आजाता, कभी कोई सहावी शहर ला देता, काम चल जाता, का आज हो लगी नभी ने का परवदिगार खाना किला, दर्वादे पे दस्तक होई, नभी ने दर्वादा खोला, एक दौजवान खूरा है, जिस पे पोश्टान बढ़ा है, नभी ने ल तरा हिस्सा नहीं है, खाने में जा।युदी ने का, मघे एक रोटी खिला दो, मिभूखा हूँ, नभी ने का, एक नीवाना किला। पूप बॉद लगी है, नभी ने का तेरा हिस्ता नहीं है निकाल, चला जा, सेदा जहरा ने कहा बाबा, इससे पहले आपने कभी साइड को मामने वाले को, कभी खाली हाथ नहीं लटाया, आज ये बार बार वापस जा वापस जा चूपर रहे हैं, ये जो खाना है ना ये जन नसले आया, वो ये चाह रहा है कि उसको इस खाने से कुछ हिस्सा मिले, ताकि उस पे चहन्नम की आथ हराम हो, अल्ला नहीं चाहता कि अहले बैद का खाना, अहले बैद का र्वेस, अहले बैद की रोटियां उसके पेट में जाए, इसलिए मना कर देना बेदी मैं इसलिए क अल्ला बेस, शैतान के प्रेक में नहीं जाता, समझे, अगर खुच्रे की देख सजी हो, शर्वत का जरम लखाओ, मनीदा बनाओ, और कोई देख के मुझ घुमा के कहे, नाजाइद हराम शे, समझ जाना, अहले बैद की नियाद में, इसका हिस्सा नहीं होता, अल्ला अल्ल अच्छा नहीं लग रहा, तो इसका नहीं है, तो अहले बैद के जिक्र में इबलीज का हिस्सा के से होता, तो जब भी देखो, कोई अहले बैद के जिक्र से चिड़े, दूर जाए, अहले बैद के जिक्र से भागे, समझ चाना ये इबलीज है, इसकी किस्वत में एहले बैद का जिक्र नहीं, जा हुआ, रसूल ने का परवज़ार में एहले बैद के लिए खाना बेद, जब हुसेइन ने का मैं भूखा हूं तब, नभी हूखे थे रोटी नहीं मांदी, जारा भूखे थी दूआ ने की, अ जारा भी ने रोटी भी हो, किसी ने गोश लिया हो, किसी ने शहर दिया हो, अल्ला ने का जिवरीन जन्नत से ले जाओ, परवज़दाद दुनिया में रिस्क का बंदोवस्त नहीं हो ज़नता, जब जनावे मर्यम के लिए खईब से फ़ला सकते हैं, तो क्या अहले बैद के लिए गैप्श नहीं आसकता जन्नत से लेके क्यों जाओं का जन्नत से लेके जाओं ताके मुहिन उद्दीन जब ये कहे शाह अस्त हुसाइड तो दलील बन जाए बैठा जमीर पे हो हुकूमत आस्मान पच्छाइड अल्लाह नारे है जाली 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 जा इसलामिया शायत कि अध्य हो ईत्ग हुसाये सब्सक्राई थाये चांगत थे जमीन से आस्वाटा एक अध्यूर करें जमीन पर हुकूमत की काम मैंदान कूफा में बाजार कूफा है सरे लिए उपेद इनलाइब ने जियाद देखने आया कवन्नल है कि जैसे हुसाइन के से ने ने पर खुनान परना शुरू किया सारा कूफा हुसाइन के खरी आगया बादशाह वक्त अकेड़ा खाला है मैं के रहूंगे क्या है तो आवाज आएगी ये दलील इस बात की है कि बार्शाह अस्त हुसाइन जहां हुसाइन होगे अवाम का मजमा वही होगा जन्मे खफीर वही होगा वरिश्टों का नुजूर वही होगा मुलडे दर्बाले यजीद में जब हुसेन ने पाक का सर सोने के तश्क मे लाया गए अभी यजीर आया शनाक के दशे में वाधन में दौट रही होगे यजीद मना पालताः उसको बंदरों से लगी महबत है अब सब्बहे उस बंदरों को यजीद से क्यों महबत है यह आपस समझ लेंगे हम इसान है दूर रहेंगे यदीद को अच्छा लगता है ना बंदर दोनों हमें पसंद नहीं सुरिए यदीद बंदर लेके आया शराब के नशे में दोटा तब चला जैसे लिए उपर आया कोई नहीं ख़ला हुआ दर्वार सब बैठे थे शपीर थे मिश्ल के बस्रा के एलाम किये तो उपर नसा सब को जमा किया था एलाम कर देने मजीद करा तो जैसे आया कोई ख़ला में सब बैठे है कशरा भी ये शराबी शरा पता चलिए और इतने में हुषैन इंपाक सा सब तष्ट में सजा के लाया गया तो जैसे सन लेके हादी हुआ हुआ इसन डिलोगे शसे आजवी हुआ है दो नहीं पर दिद्री और चलिएा युदर गाया था जहींद करा है धी अजडिशार जैसे जाना में नदेशी जाजद वार के लिए हुआए है और नहीं आमने लखे शाल जैए जो डशकितरा पते तो सबंद है जाना में लखनार नद और निसकी जमीन सब्सक्राइब कर देटा तब कृड़ता फिर बढ़ा तस्वी पास की अतंभ गिरलेश्टर फिर पर जाएगा फिर शाती नींदेगा भी पर फिर देगा पर फिर समय इसे प्रडिचेव अब तो हुसाइन पहले बादशा थे फिर नाना ने सीने से तगाया इल मोटेला तुशा हुए यही होता है ना पहले इंसान छोटे दर्जे का बंदा होता है फिर रिलायत मिलती है तो कुटु बगदाल और गौस होता है छोटे से बावा तो घरीव नावास को कहना चाहिए था ब तुटे थे बात में पढ़े हुए नहीं शास्त हुसाइन रोज़र प्रवास था बना है हमेशा बना रहेगा अ क्या स्थ हुसाइन बादशा अस्थ हुसाइन धीन अस्त हुसाइन हुसा इस धिय है दीन है जोटे बोलो हुसें हुसें ! बंदा दीनदार हो सकता है उलतपी परहेजगार ये दिन नहीं हो सकता है दीन कैसे हो मैं हाथ पकड़के कहुँगा प्यारे सुनने निसाइए उठा जिर्द चार उठा हदीसे पढ़ाई विया हुसें खोल मेले साथ मस्जदे नभवी में सुमानला अभी चीछवादों के दिन है अगर कोई कहेगा हुसाइन दीन पैसे है तो मैं पहुंगा सुना में निसाइ उठा चौथी जीर्दला बदाई उने हुसाइन का चेप्टर पोल मेले साथ मस्जदे नभवी में आव नभी सजदे में हैं हुसाइन आके पुष्ट पे गरट गए और देख अगर हुसाइन उतारे गए नमाज आगे बढ़ाई गई तो हुसाइन दीनदार है और अगर हुसाइन वैठे रहे नमाज ठैनी रही तो तमच्जा दीन अस्तों हुसाइन हुसाइन दीज है। वुकारी में है कि स्यदाउ मामा जो जनाव-जैनद की शैदादी है। स्यदादी ए है। जनाव-जैनद कौन। रुइए गरता है उनकी उमामा रधाती है। उमामाना के गोजने बैठाती हैन, गजनते बैठाती हैं, गजनते बैठाती है, रसू उखां के बबने बिठाते हैं, नमाज आगे चालू कर रेते हैं. Zentुशाइन भी आ गए है, लोगोंने शोचा, वैसे होगा जैसे पहले होता था आज मनजर बदल गया, आज नजारा बदल गया, आज रसूल का जो है मामला बदल गया, आज आज आज़त की शिराफ काम किया, रोज उमामा को हटा के नमास पढ़ वेते थे, आज हुसैन बैठे रहे, नमास ख़री रही, वो या रसूल ने परवाया देख लो, नमासा होना हुसैन होना और, दीन अस्त हुसैन, हुसैन दीन है, दीन पना अस्त हुसैन, हुसैन, दीन की पना है, पना समझते हैं, क्या मतल़, कभी किला देखा है कोई, पोर्ट, दर्वागा होता है किले का दाखिली, और वहीं से दीवार बनी होती है, जो पूरे किले को घेड के रख ताकि किले में चोल दापू बंडे बनमाश नुटे ना आपाएं इसलिए बनाई जाती है उंची दिवार इस दिवार को पार्सी में कहते हैं पनाह गारी नवास क्या कह रहे हैं दीन पनाह अस्त हुसें हुसें दीन की पनाह है यानि दिवार है जिसमें दीन आके महबूद है कयामत तक यजीव जैसे लुटे रहे हैं मरवान जैसे चोट लोड़ बलो यजीवियों जैसे डाकूँ से वही बच सकता है जो हुसें की पनाह गाह में आए तो हुसें कौन है का दीन के गिर्द वो दिवार जिसमें चौदा सो साल से दीन बचाया हुआ है पता चला दीन मेरी तक्रीर से नहीं बचेगा शाइद की शायरी से नहीं बचेगा तो लगता ही चायरी से तो हुझेगा हुसें की पनाह नहीं आदे जे ले बचाने ले बेक्ँ पुरवान करने पड़ते हैं घरवाले पुरवान करने पड़ते हैं बच्चियों को ब chorे पानी के प्यासा कटा जाता है जब संसर नेजे से वर होता है तब दीन बचता है जिस पहले कर्वना में आपके आउजाग पखाए तब जाते ही अधिस्ता दीन के लिए दीवार है कौन से दीवार कि जबी मिस्रा में पनाना बावा तो गरीब नाज की तोकष दो बार को दो बार कियों कि में जहने वह अधीछ आ गई अना मदीनत अलमें वालिह उंबारुहाद म इल्मतश है हो अली धर्माजा है वदी मिमाज में पढ़ लाया मुस्तफा कि इल्मतश है अली धर्माजा है गुसेल कि दीवार है इनके दर्मयान क्यामत तक इस्लाम जिन्दा बाद है और जिन्दा बाद है कर foster पर दुरूर भेजते हैं तो ऐए इमानवालो तुम भी दुरूद भेजो और खूब खूब सलाम भेजो और लखी के सलाम भी भेजो मैं भेजते हैं और फरिष्टे हैं इमान वालो तुम भी आओ वो काम करो जो अल्ला करता है तो अल्ला करता है तो अल्ला में एमान वालो तुम भेजो तूब जो अल्ला करता है रसुलने जब आयक पड़ी तो सहाबात के रहते हैं कैपा दूसली इलेगािया रसुलल्ला वुजूर्ज रावते पुरूर्श किसे पढ़े पढ़े groundedरो नभी ने फरमाया परो अल्वामा सल्भ अला मुहम्म्ट वाला आल मुहम्मट एक रिवायत में ठिखा सकते नहीं जिसमें नभी ने बताया हो और आल को शामिन न किया। आज़कर नया चलन-चला है चोटा गुरूपकरूप अल निकाल दिया है आल गायता है आल का जितनी दिए ये विज़त कर शुरूरी पता है बनु अबास के दौर में लिखत पर्चा जादी किया कि जब नभी पे दूरूर पढ़ो खबरदार आल को शामिल मत करना है आज तक वई रवात चला रहा है जब रसूर ने कह दिया आल को शामिल करो तो उम क्यों नभी पर्माते हैं ला तुसल्व अलय्या सलातल बतरा खबरदार मुझते अधूरा तुमकटा दुरूर नपढ़ो या रसूल आल ये तुमकटा दुरूर क्या है कर जिस दुरूर ने मेरे साथ मेरी आल को शामिल ना किया जाए वो दुरूर अधूरा रहता है मुकम नभी है नभी का फर्मान है यदी का यहीं सहाथ ये को वनु अभास के लोगों ने बन करवाया तर्वार के दुरूर पर नपर हो यहां तक कि इमाम गदानी फर्माते हैं जो हर्व मुदाल वारिस अन बयाने हिकायतिर हुसैन एक जमाने तक मुकमिर खतीब और वारिस पी कि लूजी के द क्रूजी को सब्सक्ति उनकर करना हुजान था रिवाशक कर सकता था जल्दानी कार सकता था में जईव कर देने यह पार्वन कर सकता था Egyptian कर सकता था इसे वक्त में हमारे एमाने अपनी किताबों में हुसाइन का उच्छा कर दो अगर हुसैन का जित सुभे ठयामत तक बंद नहीं होगा इसलिए कि हुसैन का खोल ला इलाहा बिन मिल्रेया है जजद तक ला इलाहा बाखी रहेगा जिस्कर हुसैन जानी अभिजान बिल्लति इसलाव कि इसके गौर्द कीजिए किसक्तर मुष्किल्टा दुमाना आले नभी पे उल्या है ऐलाद नभी पे उल्या । छोड़के छोड़के साधात के बच्छों को नेजों से कतल किया जाता था करवार से बोड़ेकी उलिजाताय उनसा चुल्म क्या होता था उनका जुर्म फकत और फकत ही होता था कि उन्हीं वो नभी की अव्लादी है वो अजी की वेड़ी है गौस आदम का नाम लेते हैं न सुनी वखर से खादरी हैं शेयन लिला ये शेख अब्दल्कादी जिलानी वो सेयादब के जद्रनेtv हजूर। सरकार सेर्णा अब्दल्लाल महद यैं हसन हसन के बेटे हसन मसना हसन मसना के बेटे अब्दल्ла महद अब्दल्ला महद को बाद शाह 것은 हिशान इतने अब्दल्मनिक गरिफ्तार करवाया मुखिरी के छूटे इन्साम में और घर में बंद करके पूरे घर को हिट्टी से प्लैक करवा दिया और आख दम धुदिने की वज़े से इंदपाल करवाई दम धुदिने असखर दिवाज गोस आजम के अज़दाद ने इतने खूशूरत थे नाम था असखर लखप था दिवाज जनाने शब रे शब एक तब खूशूरत गोरे बोरे थे बड़े हसीन थे उनको बनुबाद के बादशाने अपने महल की दिवाज में चुनुआ जिन्दा महल की जा रही थी तो असबर दिवाज में देखा कोई मुसाफिर जा रहा है आवाज लगाई मुसाफिर कहां जा रहे हो का मदीने जा रहा हो तो असबर दिवाज में का जातो रहे हो मिले नाना को मेरा सलाम कहना और कहना नाना उम्मत ने बहुत जिरू किया है मैदाने कयामत में विन्म आपसे इसकी शिखाइप एक करवला नहीं हुए क्या रहे था आप तो जोंसके हो एक करवला हुए और बात Σक्रामी नहीं भाद करवला फासायन कषर नेजे के घूमाया गया जधिद शही कमतार कर गए ना जैद, क्या उन है जैद शहीद, मालू है आपको, बताइए, ये वो हैं जिनों ने दीन को कुर्मान लादी है, आपको नामी भी बता, जैद शहीद, स्यद सज्जाद, इमाम देम लाबी, किसम से छोटे सावब लाबी, जी, जैद शहीद, जिनकी अवलाद से, ख्वाजा जैद शहीद, कहते हैं, जैद रहुमत वक्त के खिराफ निकले ना, जम करने के लिए, तो बादशाह वक्त से तक्रा गए, इमाम आजम अबुहनीपा ने पत्रा दिया, जो जैद शहीद के साथ देगा, उसको वही सबाद मिलेगा, जो पत्रोब हर्म रसूल का साथ देने आले पुला देगा, बारा हजार जिरहम भेज के मदद की, और का मैं असी साल कहूं बूरहा नहीं होता, तो मैं भी आपके साथ जब दरने आता, बदू अब्दास के बादशान इमाम आजम को बिलाया, और बुला के का आप पत्वा वापस लो, वरना कत्र कर दिये जाओग इस जर्म में इमाम आजम को टैद लगा लागए, उस के इमाम आजम को जहे दिया गया, और इमान इमाम आजम कुछ पर दरने लोगो, अगर हूप पर आने मुहमत शियत है, तो दरना हो जाओं में शियाý दो पहर मस्री ने बता जिया मैंने उप्टे आले रसूल शियत नहीं है बुख़े सहावाशी है इमाम शागई को ने बता है? रसूल अल्ला के वालिद का नाम अब्दुल्ला दादा का नाम अब्दिल्मक्तलिब पर दादा का नाम हाशिब हाशिन के भाई हैं शापे शापे की अवलाद में इमाने शापे पैदा हुए मक्के में रहे मक्के में निता मक्के में हुआ बड़े मक्के में हुए और फिर आदम क्या हुआ पता है मक्के वालों ने मान के निकाल दिया था तुशिया हो गया किस खेट की गहां से हमें तो यह इसे ही चप जाएंगे साथ यह से इसी विए जद्वे के शुरू में कहा था एक दम सीनासी पर रहे के कहना कि जो जान मानगो तो जान देगा कि हमसे न होगा कि हुसाइन तेवे खून का जाओ जाओ देगा इरादा कर लो करवना खतम नहीं हो एज भी करी कुछों में शिवर और फूनी मिल जाएंगे तब कुछ जाने के लिए खुट कर याद जाए जिक्र हुसाइन असल में मर गे यजीद है तो या हुसाइन कह दो यजीदी तरबने अशिया हो गए तो समझ जाना खोट है इसका खोटा है इसके साथ मसला है अगर हलाल जादा होता तो हुसाइन बहुत अच्छे लगते हैं अधिजाने मिल्चते इस्लामिया जहले शहीर जब शहीर हुए ना सुनो रसूमल का बेटा साथी घबरा गए के इनकी लाश के टुक्रे टुक्रे कर देंगे यह जादिन करवदा में देखा था नहीं किया था तो कैसे छुपाएं का इनको जिरा और खुद थेना के लाशो अधिजाने में देर मत करो कफ़न में देर मत करो लावारिश राच में मुसल्मानों चंदा करके कफ़न देखो उसके नवासे कजब शहादत हुए उसके जिसके तो बड़े लगत रहे हैं कैसे लोग थे हो खुदूर के दुनिया से जाने के 50 साल के अंदर ये लंदी खाया कौन थे ये लोग जिनोंने आरे रजूमी पर इतना जुम किया रहते हैं अजीजाने महतरा जैरे शहीद के लो लाशा था ना लोगों ने का चुपाओ बड़ ख़दा खोड़ा दपन किया एक दम फ्लास्टर करते उपर से नहर महारी पानी था ताकि किसी को शपन होगी य नास करता हो किया और जिस्म को चार साल चार महीना चार दिन तक बड़ाथ के चोड़ाहे पर लगएके बड़ा करते हना नहीं है प्राख़ और सब्सक्राइब आध्याभेतागी। कुरूं परहे है या पुनया एए मेरे बेटे माफाल अभी का अमती मेरे उमत में तेरे साथ क्या किया चा कोई इतने खुम्सूरत स्थाद्थे को मारता है चा कोई फूली पलटाता है लोगो गवार है ना क्यामत में रब से इसकी शिकायट करें कि अब शुबा हुई ना बादशाह वक्त ने कहा ये लाश खराब नहीं हो रही है लोग कहीं यहीं मुरीद में होने दर गया पर गया थे हैं सेयदों के लिशुनी देखिए इतने जुल इनके बार लाश उतारके आप लगा दी अब लाश में आप लगा दी आप और वह अब उसको हथोड़े से उतने जगा है लेखरें दुश्मनी देख रहे हैं है कि एक कर्वला नहीं में लिए चार सो साल तक लगातार आप ले नश्मने को चार सा साल चोटे चोटे बच्चों को मेजे में फिरो करके बदात की कर्यों में लगा भी अधात नहीं है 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 तो सिर्फ जुर्म इतना याली के लिए है कि रगों में पात्मा जहरा कफून दौरा इसके रवा कुछ नहीं है कर्दाश जर्बा से लोगे राख थी ना राख उस राख को हथोड़े सब्के तुआया गया और उसको दर्याए दज्जा निसी आने गया कि या लोग प्यान करें देखें कि आज मते हैं ले बैट में आगे तुम हाथ चूँआते हो सेजिदों का कोई एसान कराई उनके बाप दादाने तुने इस लाम का ये छट दिया है ये निदाम दिया है ये नमादें दिया है इस शरीयत कपका पैवा में सर उठा के जी रह हो ना मुसल्माद हैं ये फखर इनों ने दिया है जैदे शहीद के बेटे हैं सेदना इसा मौतम अलशबार जिनकी अवलाद मारहरा के साथ आते हैं तुमें पताएं दर के मारे खौट के मारे पहिंद रसुल खतम नहों हो जाए दूर मुहले ने गए और पानी भरने का का क सब्सक्राइब कर एक बेटी की निकाह का रिष्टा आ रहा है माँ खुश हो गई उससे नहीं पता थी ली कौन को बता रहे हैं कि रसूल के खत्म नहों हो जाए कि करते हैं अनिदाने मुहतरा मेरे दोस्तों जब रिष्टा आया तो माँ बहुत फुसरी इतने बड़े घर स गहरे शेयर ने का मैं रिष्टानी को सकता है मेरी बेटी रसूल की बेटी है गहरे सज्दि घर में रिष्टानी कर सकता इस आए या लाई इसे मौत दे दे ताकि ये काम में करो गहरे सज्द के हाँ अपी से बेटी ब्याओं का रात को मुखा चा सुबा इंतकार हो गया कि मर नहीं मैं उसे बतानी से का कि वो रसूल की बेटी है मैं उसे ये प्री चता नहीं सका कि तेरे रगों में रसूल का खूल हूँ कभी दाने मुहतरम कभी हज़ते इद्रीज कभी अद्वार हसनी मुसन्ना कभी जनागे सेदा नफीसा इनके अज़कार को कड़िए अपने ओलमा यम्मा से कहिए कि उद्धिरिंकी बाते सुनाईए रे कौन लोग थे जब सब कुछ जटाके दीने मुश्टपा बचा जहरा का घर लुट गया मुस्तपा का चमानाबाद हो गया नस्ले रसूल एक एक करके शहीद कर दी जए एक एक छे माह का फच्चा भी हाथों पे ठाना तो जालिम में तीर चलाया है और वो तीर जो तीर मुँख था जो हिर मारने के लिए इस्तमा का वो तीर चलाया तीर अलियस्तर के जले पे लगा पार होके हुसाइन के बातियों पे लगा और जब लगा ना तो हुसाइन का कब्जा हाथ पच्चूर गया और एक जल्डी सी लाश हुसाइन के बातों से रटक रही थी तो जल्डी से बच्चे को गोज में लिया और तीर निकाला खून का एक फवारा निकला मेरे रब हुसाइन तुझे इस कौम पे गवाह बनाता है क्यामत में आऊँगा तो ऐसे के मेरे मूँ पे लगा हुसाइन का बन्ला मांँगा मैं तुझे इस कौम की ज़दा मांगा अजीजान में महतरा मगर काइनार बताती है ना कि हुसाइन की आपों से आशु आए अलियस्तन मुश्कुरा के बता रहे थे के शपीर के हाथों में जिदम तोर रहा है जोटा है मगर पाईते अर्बाबे वफा है जिसकी नंदी जिकर्दन ने और जिसके नंदे से सर ने लेजे पर सवार होके बता दिया कि अगर नभी का ख़र लुट भी जाए इसलाम का उच्छा नाबाद क्या लुटाया होता है कि अली अग्बन जेसा बेटा कि कभी देखा है कि बाद को जिसका बेटा आइसीओ में हो एक्सिएंट हो गया हो हॉस्पिटल में आखरी सांसे योज़ा हो बाद को एक पर चैन नहीं आता अगर बच्चा खुशूरत हो हसीन जवान हो तो पुरा महला करता है कितना नौजवान खुशूरत था कितना हसीन था कितने अच्छे अखलाप वाला था महीन और चर्चा चलता है जब भी गुज़रता था नाके से चाइब सलाम करते जाता था बड़ों को बच्चों को सब करता था बहुत लेक बिर्था बहुत हतीन हो तो रहता है जो देखने में रसुल इनला की द्राविटा था हमारे आजी अपर कर देखर दो मिनिट में होता है है दो मिनिट है तारीख कैटी जब से हुसाइन नाना से जुदा हुए था एक पंचे नहीं आता था कि एक प्रहमेशा नाना को देखने के पाहिए अपि अल्लाजे इमाम हुसाइन को एक बेटा आता करा था खबर आई घर में हुसाइन मुबार्ण को बेटा पैदा हुआ तो पहें जैनद को लेके गए और बेटे को उठा कि जैनद की बोज में दिया सेदा जैनद जैनद जैन लिए ना बोज में अली अकबर को लेके मुस्कुराइं पहला जुम्ला कहा पहला जुम्ला क्या कहा पता है कि जैसे बोज में शैदा जैनद ने कहा भाया यह तो हूबहू नाना की तरह नित्ता है वही नाक वही लुक्तार वही माता वही जबीन वही गर्दन वैसे सीना वैसे बादू वैसे हाथ वैसे पैड जैनि बनावट में खल्क में खल्क में नुप्क में यानि बोलते थे बर्दे के पीछे तो ज़ता रसूल बोलता है किरदार रसूल जैसा, अखलाक रसूल जैसे, जिसमों जिसमानियत रसूल जैसी, का हुसैन जब मदीने की बस्ती में लेके चलते थे ना, तो अलिय अक्पर के चेहरे पर्दा डाल देते थे, क्यों? सहाबा अलिय अक्पर को देखते थे, तो अपनी दुकाने छोड़कर जब बीचे दौरा कर देते हो, कहते थे, हुसैन पर्दा हटाओ, नभी के अनवार का, नभी के चेहरे का, नभी की तस्मीर की जियानत कर देखते हैं, हम शबी है रसूल, हम शबी है प्रमबर, नाम है अली, लकब है अक्पर, हुसैन के तीन देते थे, किनों का नाम था अल और हुसैन कहते थे, रहें, हगर में एक हजार बेते हो, तो मैं सब का नाम अली रखूँगा, इस प्यार करते थे हुसैन, अपने बाबा अली से उनके नाम, जब बाजार में निकलते थे थे ना, तो लोग हान पैर चून के कहते थे थे, रसूल की तस्वीर चाले थे, मुस अपकिन हो जाते हैं, तो सारे सहाबा जमा होके हुसैन की दरौजे पर आते हैं, कि शेहदाजे को बाहर बाहर आते हैं, तो हाथ को चूँगे कि शेहदाजे हैं, क्या, कब मस्धित नम्वी में चलके आजान दो, मदीने वालों ने बहुत दिन से रसूल की आवाज नहीं कौन अलिय अपर नगों, लिवायत में हैं 6 साज उमादी या 10 साल, 10 साल की बच्चे की क्या उमर होती है, को कोई خबर माती है, जब 10 साल की अलिय अकपड हुए है, तो बाबा हुसैम के और हागी है, यदि कि आतो, कहो अलिय अकवल क्या बात है, का बाबा, लंदर ज्रात है ना भाईया हसं का चचा हसं का तो लंगर चलाते हैं आपका हसं का का हां का वा फ्रीव इतनी होती कि बंच्छे तीशे रह जाते हैं मुझे इजाज़त दो अल्यक्पर एक लंगर खोले इस पे मटीने के बंचे खाना था इतना खिलाने वाला कर वजम सखीन हुआ है यह जिसके नीवाले कि नहीं है यह जिसका शुर्ब खेंगा इसलिए कि स्यदे सज्जाद के बेटे इमाने मुहम्मद बाकिर भी कर्भुला में मौदूद थे अली अक्बर का निकाह हो चुका था अवलाद नहीं यह जोदा साल तक जिसका लंगर अरभ वालों का पेड़ भरता रहा हो अली अक्बर हम शबी है रसूल और इतने प्यारे थे ना जैसे फुपी ने गोद में गिया लेके का भईया यह को नाना की तरह दिखते हैं तो उसी रख जनाब जैनर ने कहां एक अर्ष करो हुसें आका एक अर्ष करो कहां कहो बहें क्या बात है का अधर इजाद दो तो तुमारा यह का मैं पाले मैंने बहुत कम अप्वा रसूल की गोद में खेदा है नाना की गोद में बहुत कम अप्वा पाया है आप इजादद दो तो मैं इसे पालू ताके मैं बार बार इसकी जियारत करूं तो नाना की जियारत हो तारीन कहती है जनाब शेहर बार में कहती है जनाब उ कि अब जब जब मुझे नमाज में नाना कीया आती है मैं जूदे में आके अनियक्स स्पीर प्राइब कर्बला में हुसान ने बेटा नीखोया है नाना की याद खुई है तेदे अब दस मुहर्वं की सुभ हुई और अदान देने की बारी आई अज आकरी अदान है अली अक्बर को अजान देने दो हुसैन चाहता है कि नाना की आवाज में आज अजान सुने का पिजब अली अक्बर ने अजान थी ना अजान ने क्या जूँ ये कहे पता है अश्दवन्न मुहम्मद वसूलिल्ला का जैसे जुम्ला निकला आज सहामा हुसैन के खेमे में थे जिसमें से चाबिर बिन उर्वाल की पारी थे का पे होशो के जमीर में गिर रहे होश में लाया गया क्या राथ है कैते ख़सम खुदा की इस बैस नौजवान की चूरत इसकी सीरत और इसकी आवाज मुस्तफा करीम की आवाज की तरह है जाबिर निर्वा अलगिफारी सहावी रसूले जब मदीने जब कर्वला को हुशने वाले थे नहुसैन तो ये रास्ते में बिले थे अब बास ने का आपा पीछे वो एकापला आ रहा है शायर मुखिरी है खबर करेगा यहां की बात वहां करेगा तो आखा निकाह पर रहा है आने दो जब वो करीब आए तो तीन लोग थे एक बाद एक बेटा एक गुलाम कौन कमें सहाबे रसूल जाबिर निर्वार लिफारी खबर करेगा खबर करेगा यहां का करवणा में हुसाइन आख के साथ आया हुसाइदे ने कासी साइद की उमर है जिसन पे राशा तब तबी है वो तूट के खड़े नहीं हो तक कैसे साथ देंगे आप घर जाएए आराम की जेका नहीं में मस्जद नमवी में था आप जनाब जहरा के हुजरे से निकल के बाहर आए ज़र ख़लाए नभी ने बढ़के आपको बोल ने उठाया और उठागे बस यहीं कहा का मेरा बेटा तरबला जाएगा तुम में जो जिन्दा हो इसके साथ जाना इसका साथ देना मैंने नाना से आपके बादा किया था वैं आपको साथ दोगा हुसाइन देका जब नाना नहीं जाबत दी थी तो आओ कापरे के साथ शामिल हो जाओ आपकी खिद्मत के लिए अबास, अली अकबर, कासीम, आउन, मुहम्मद, मैं सब आज़ जब आज़ दोगे हमाँ की खिद्मत में आएंगे आप बुज़ग है नाना के सहावी है तो क्या कहा जाबीर ने और वाल जुफारी में पतत हाथ जोड़ के का आपका मैं पीछे चलूगा कनीखे, काफले में आओ, तुभानी हमारी मन्जिब एक, रास्ता एक, कर्वदा एक तो अलग अलग क्यों चले ने का नई आपका इस काफले में रसूल की बेटी जैनब भी है और जहाँ शहजादिया होती है, महां भुलाम साथ नहीं चलती है पीछे पीछे चलती है सहाबा बताएंगे इहरो मैद का एंगका चाधरेशियने वालों को क्या खबर होगा कि जैनब किसको कहते है तुमाचे जवाने वालों को क्या खता कि सकीन किसको थे अजीजों मेरे दोस्तों कहते हैं कि सब को हसैन सेला के भेर रहे थे जाओ जाओ कर्मला गए लाशा आया गए लाश दाए गए लाश दाए लाश दाए अब बेटे को इजाओ की थे अरिये के आकि अरिये पर में हाथ बान चलता बाबा हमें जंग की इजाओ की दो तो हुसैन दूरों के बस हमीन पिला गए अश्यादा तिरी शक्र मेरे नाना से मिती जनती है जब नाना की याद आती है तुझे ने जएज़गे तो लुट ने कर तो आजाज़त देगा तुमें आजाज़त देंगी तुम्हें निजाज़त है मां के पास आए हाथ-पकड़ के काऊंदी कि जासथ दीजिए मैं मैंदाने कर्वला में जाओ ना जाओ जान बचा के भागते हैं कई जाज़त तो जनाभे सायदा है उमें लैला केती है जाते माँ इसमें आवन कुछा का है चया ला शहजाद ही गई है जानते थे कि चनाभे से मैं इस भाश दी दो आपके भर की बात सुनिए अली अकबर पहुंचे और गुछनों से जनाब जैनब को पुछना मिदा के बैठ गए शहजादी आखबर तक के तस्वीर कर रही थी तस्वीर पढ़वाई थी आप खुली अली अकबर यहां तेरे बेटे मेरे लार यहां तेरे जिगर के तुबड का इसे आये का लगा जैनाब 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 पर यह देख सकती मैं तेरा लाश आपनी आंगों से भी सकती एक बार नाना को मैंने देखा है कला कि नहीं पढ़र जैनाब बार पूछो आप अग्धल है यह दाजी ठीमा जहरा आप पजीलत रखती है या दादी फातिमा जहरा, जनाब जैन्ब कहती है बेटा की तैसा सवाल है, बिलकुल आपकी दादी फातिमा जहरा मुझसे बहुत अबजल है, तब सच्छी बात, फक्की है, यकीनन, कहां यकीनन, पमाथों को पकड़ की कहते हैं, प्रूपी पिर एक करों आपको करो आपसे अफ्जल खातून पर जो आपसे आला है आपसे बेहतर है उसके भी अपना बेटा अली अपने चेरीठ बेज़े माँ पेड़ा पूर्बान करने उस पे अपना पेटा निशावर करने ठाद नबेज जनाब जैनाब ने घ्यातलि मां के उप्रेक अपना मैंने फातिमा के लाल पे अपना लाल पुर्मान किया अब जब बाहर आए ना तो ख़दीन इबने मुस्लिम कहता है जब खेवे से इजादत लेके निकले तो ऐसा शोर ता खेवे में जैसे किसी जवान की मैयत हो गई हो लोग साव कतार वो रहे थे अली अकबर आए का बापा मुझे इजाड़त जञ्म रही जाने दो हुसाइन की आँखों में आँसु आए का शेह रादे आखरी बार अमामा सब में बागने दो अली अकबर कदने हुसाइन के बराबर थे तो गुठने के बल खलां होजा अली अकबर गुचने के बल आए कि हुसैन ने वो अमामा जिसका नाम था सहाफ, रसूल उल्ला का अमामा था अलियतपर के सर पर बाधना शुरू किया जब पहला परेльच बाधा हुसैन जो से भोले इिन्स लिल्लाही वा इन्स लेहरा जेहून अमामा बांधते जाते इन्ना लिल्लाहिवा इन्ना इरहिरा यह उन्स पड़ते जाते का अमामा बांधा माथा चुमा नाना की एगा पहनाई नाना की तर्वार भी उकाब नाना का भोड़ा लाया जाओ आखरी बार मिल के आओ जैनलागेदीन स्यदे सज्जात से मिलो का सयदे सजजाद के पास गए बोहार में शहजादे थे आँखें बन थी भाई का माथा चुमा आपों से आफसू गिरे सयदे सजजाद के मुबारक चहरे पे गिरे आप खुली सयदे सजजाद करब गए एक अली अकबर भईया कहा जा रहे हो का हमें इजादक पे चंदू भी लगई हम जा रहे हैं अली अकबर ने का परवर्दिगार सयदे सजजाद में का परवर्दिगार ये कैसी बेकसी और बेकसी है ये सैनुलाबदीन का कैसा इंतिहान है कि वो पिस्तर पे जिंडा है और उसका भाई मौत से बले हुने जा रहा है सयदे सजजाद के माधे पे हाँ रखा का नस्रे रसूल तुमसे चलनी है तुम्हें समझ के मदीने तक जाना है तुम आराम करो मुझे इजादत दो इजादत ले के खेमे में आए ये छोटी सी बच्ची अलियक्पर को आके निफ्ची फैने रखी भगिया जो कहा कोई वापस नहीं आया मैं आपको जाने की जादत नहीं रूँगी सकीना का माधा चुमा करसें सजजाद का ख्याल रखना बहें मैं अल्ला ने चाहां तो जल्द मुलाकाद करूँगा अजीजाने मुहतरम हभी इबन मुस्लिक पर जुम्ला है अलियक्पर बाहर आते कोई अंदर से कामत पकड़ के वापस खीच लेता फिर बाहर आते फिर कोई खीच लेता ऐसे लग रहा था जिससे चवान का लाशा रखा हो अलियक्पर ने इजादत भी मेरे बेटे सबन के जाना आइस्टा आइस्टा जाना और जब तक मैदान में न पहुचना पलट पलट के बाबा को देखते रहना आखरी बार मैं नाना की तस्वीर की जियारत करता रहूँका अधिजाय अधिश्टा इस्लामिया बाबा पहीद घज्जे शकर शर्फ मजद श्रेवारी शाप लवीद मौहती से पहर भी ये वो हमारे आइमा है जब करवला का जितर होता था ना तो इस पदर गोते थे गिरिया तारी होता था कि बेहोश होके गिर जाते थे जी हमारे असलाब की सुनत है कि हुसाइन का गम आए तो आपों में आजाना चाहिए आका हुसाइन कहते है जो हमारे गम में एक गत्रावशू रहाएगा उसको बिरें लिए हम जन्नत में दाफिन नहीं होंगे गम हुसाइन को अपना गम समझिये गा अजीदान महतरम इसलिए कि हुसाइन ने हमारे भी ये कुर्बानी भी है का महलन महलन यापनिया बेटे बार बार देखते रहना ये कहिके लगां चोड़ी का जाओ हो और जिक उसको मिलेगे शहजारा जब आगे चला ना तो कुछ उसको आवाज आई पलटकर अदी अकबर में देखा तो हुसाइन पीछे दोखते चले जा रहे अब आपा ये कैसी बेसबरी है कि आप मेरे पीछे से हट नहीं रहे तो अज्जाइन कहते हैं अदी अकबर आप तेरा कोई तेरा कोई तुझे जैसा बेटा होता और फिर तो उसे जंग ने भेचता तो मैं देखता तेरी इम्मत कैसे इजाज़त देती खैर हमने तुझे अल्दा की राह में भेजा है का हुसाइन जे इजाज़त दी अली अकबर पहुंचे हैं अली जाने महतरम वक्त नहीं कि मैं अली अकबर की जंग बताऊं बस अली अकबर ने दाएं बाएं आगे पीछे वो जंग की है कि दुनिया ऐसे जंग की मिसाल नहीं दे सकती तो जो सारे भट्दर बच गई न मैदान में सब भाग कर रहां चोड़कर अली अकबर ने देख अली ऺषनाना ये भी हमती नो दिखाना ये गुस्दिनी नो नहीं दिखाना तो अली एकबर ने कहा बाबा बेहुम्ती गुदिनी से नहीं आया हूं मुझे क्या शिक्प लगी है बाबा एक तयाला पाने पिला दो मैं की वैदान में भी गवाही लुगा कि मुझ जैसा बह अपनी जबान मुह में रखते हैं, नाना हमेशा अपनी जबान मुह में रखते थे और तहते थे इसे चूस रो, इसे तस्कीर हासिल करो, अजीजाने महतरम हुसाइन रो देते, तो रसूल गोद में उठा लेकर के, सीने से लगा के करते, फातिमा अलम तालमी, अन्ना जानती, कि हुसाइन का रोना मुहम्मद को तक्मीद देता है, एक दिन राखते से गुदर रहे थे ना, एक घर से बच्चे की रोने की आवाज आई, तो मेरे आँका ठहर गए, दर्वाजा खखखखखगाया, एक आदमी बाहर आदा नजर पढ़िया, रसूल आल्ला, आप मेरा गरीब खाने पे, कहां आया दो हूँ, लगर सुछ खखखखखगाया, तेरा बेटा कभी रोने न पाए, तेरे बेटे की आँखों से कभी आँसु न निकले, और हुदूर आखिर वज़े क्या है, तो नहीं जानता, इसकी आवाद मेरे हुसीन के आवाद से मिलती जु रहों, बेशक्म नोग जो लोग जो आज़ो से रसुल को ईज़ा देते हैं, लानौह मुल ल्लाहू कि अल्ञ़वाला कि आाखिरा, उन निकले अभी आखिरा, लानौहícia के बोरना चेक् मिलती जिससे लिएमarpव का रॉनौह थिए, जो ऑखिर एमारा की आखिरा, वारा, इंःे के पाक्ता है artifact of Shepherd को शंथ को तक्रीं दो रसून की अजियहाद हो जहरा को तक्रीं को तकी तो रसून की अजियहाद है कई सीने से लगा अर्द हुसा के數 हममे दाव सेखते हैं जहराada infect दीसा हो बानी आने तक इनकारना मेरे पास लाना मैं अपनी कौसरवादी जबान इसके मूँ में रख के दुन्या को ये पताना चाहता हूँ अन्ना बुकाओवु युजीरी हुसैन का रोना मुहम्मद को तकलीब बहुत दे और जो तकलीब थे उसके लिए क्या है वाएस्दा लहादागन मुहिना अल्दाने उसके लिए हैबत ना दद ना गजाता लिया अब हुसैन क्या कहे रहे है रहे है शहजादे ना अपनी जब अपनी जबान तुम्हारे मुहमे रखता है का अलियबब के मुहमे जबान रखी अलियबब दो कदम पीछे है के कपाबा आपकी जबान मुझ से लादा सक्ष्ट सुखी हुई है रुसैन लोगे कहते हैं शहजादे तीन लिभ हो गए हुसैन ने लबों पर पानी का खतरा न हमारे लब प्र पानी का खतरा नहीं आया अमूठे निकाली अलियबब के मुँ में रखी का इसे लिये लो इसे चूस लो कुछ तस्कीन हासिद होगी अलियर ने अमूठी चूसी वापस माबा को दिया वापस मैदाने जंग में पंटे अजीजाने महतरम अब जालिमों न च शहादत का गम नहीं है मुझे गम इस बात का है नेजा उस पर चला रहे हुए जो रसूल नहीं की तस्वीर नहीं सुछ नहीं बालिमों अलियर नहीं झाल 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 झाल